Hello friends, welcome back to my channel Mayank Agarwal arts. तो आज हम glass painting करने वाले हैं। तो glass painting करने से पहले मैं कुछ बेसिक टिप्स आपको बता देता हूं और इन कलर्स के बारे में आपको बता देता हूं कि कलर्स किस तरीके के आते हैं, किस तरीके के आपको बॉक्सेस लेने हैं और इसका किस तरीके से यूज़ होना है, वो चीज़ मैं आपको पहले इसमें बता देता हूँ। तो देखिए, पहले तो सिक्स शेड्स के कलर आते हैं, फेविक्राइल के ग्लास कलर सिक्स शेड्स के बॉक्स आता है। तो इसकी जो एम आर पी आती है सेवेंटी फाइव रुपीज़ की एम आर पी आती है। और इसमें देखिए कुछ इस तरीके के कलर्स आते हैं। इसमें आपको tomato red, golden yellow, sea blue, crystal green, brown और पिंक कलर इसमें आपको अवेलेबल होते हैं सिक्स शेड में। और ये वाटर बेस्ड होते हैं कलर्स। तो कुछ इस तरीके का आप सिक्स शेड्स ले सकते हैं। और एक शेड आता है आपका टेन शेड्स का, Glass Colours टेन शेड्स का होता है, ये भी वाटर बेस्ड होते हैं फेविक्राइल के। और इसकी जो एम आर पी आती है वो एक सौ दस रुपये इसकी बॉक्स में आते हैं। वो आपको थोड़ा मार्केट से दस रुपये लगभग कम ही मिलेगा। तो इसमें आपके जो शेड्स आते हैं, इसमें देखिए tomato red, golden yellow, sea blue, crystal green, brown, pink, black, white और अल्ट्रामाइन ब्लू, ऑरेंज। तो कुछ इस तरीके के इसमें कलर्स आते हैं। तो जैसे आप मार्केट से आप ग्लास कलर्स लेते हैं, चाहे सिक्स शेड्स लीजिए या फिर आप टेन शेड्स लीजिए। मैंने एक और एक बॉक्स ले रखा है, ये तो मैं यूज़ कलर्स करता ही हूँ, एक मेरे पास नया बॉक्स है। तो अगर आप जैसे टेन शेड्स का लेते हैं या फिर आप सिक्स शेड्स का लेते हैं तो इसके साथ आपको एक 3d outliner भी साथ में मिलता है। ये तो आपके इसमें टेन शेड्स के जो कलर्स हैं वो तो आपके आ गए जो मैंने आपको दिखा दिए हैं। इसमें साथ में एक 3d outliner आता है। जब हम glass painting करते हैं तो हमें आउटलाइन की बहुत ज़रूरत पड़ती है, तो इसमें 3d outliner चाहे आप ब्लैक कलर का लीजिए, इसमें मैं आपको और भी कलर्स दिखा देता हूँ, इसमें अलग अलग कलर भी आते हैं 3d outliner में, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके का 3d outliner आता है और एक निप आती है जो आप इसको इसकी कैप हटा के इसमें आप लगा सकते हैं और पतली यहाँ पे लाइन आप इसमें ड्रॉ कर सकते हैं। तो 3d outliner का बहुत हमें ज़रूरत पड़ती है। तो 3d outliner की हमें बहुत ज़रूरत पड़ती है, उसके बिना आप ग्लास कलर्स का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि कलर जब हम उसमें ग्लास में हम डालते हैं तो कलर्स फैले ना, इसलिए 3d outliner का यूज़ किया जाता है। तो ये तो इसमें बॉक्स में आते हैं आपके साथ के। अब अलग कलर आपको कौन से लेने हैं जो 3d outliner के आते हैं, वो कुछ इस तरीके की ट्यूब्स आती हैं। देखिए अलग अलग इसमें कलर्स बहुत मिल जाएंगे आपको। इसमें देखिए गोल्डन कलर है, सिल्वर कलर है, ब्लू है, पिंक है, इसमें आपको ग्रीन कलर भी मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके के 3d outliner का भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ब्लैक यूज़ करना है तो ब्लैक यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इनमें अलग अलग कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये तो कुछ बेसिक टिप्स थी जो आपको ग्लास कलर्स का यूज़ आपको करना है, किस तरीके के वो आपको डिपेंड करता है कि आपको सिक्स शेड्स चाहिए या फिर टेन शेड्स का चाहिए। अब आपको glass painting करनी है तो उसमें स्टार्टिंग पे आपको किस चीज़ का ध्यान देना है वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, जो भी आपको glass painting बनानी है तो उसके एक फ़ोटोग्राफ को आप पहले ब्लैक एंड वाइट कर लीजिए। जैसे मैंने गणेश जी की फ़ोटो ली है तो ये ओरिजिनल फ़ोटो है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डायरेक्ट आपको इसको प्रिंट आउट नहीं कराना है। सबसे पहले आपको उसको करना है फ्लिप। आप एडिट में जाके क्रॉप रोटेट में जाके इसको पहले फ्लिप कर लीजिए। ये देखिए पहले ऐसे थी और फ्लिप करने के बाद इस तरीके से आपको बनानी है और उसके बाद आपको सेव कर लेनी है।
और तब आपको इसकी प्रिंट आउट निकलवानी है। जब आप इसको बनाएंगे ग्लास में तो ये फ्लिप करके लगती है। अगर आप ओरिजिनल याली लगा देंगे फिर जब आप उसको फ्लिप करेंगे तो वो उल्टी वाली फ़ोटो आपकी बन के आ जाएगी। इसलिए पहले ही आपको फ़ोटो को उल्टा करना है, फ्लिप करना है, वो आपको ड्रॉ करना है, इसमें कलर फिल करना है, उसके बाद ही ग्लास को आपको फ्लिप करके कुछ इस तरीके का आपका स्ट्रेट लुक आ जाएगा। जो फ्रंट लुक है वही लुक आएगा। और इसी तरीके से मैंने प्रिंट आउट करवा रखा है। तो ये देखिए, ये मैंने प्रिंट आउट करवा लिया है ए फोर साइज़ में। जो आपकी जो फ्लिप करी हुई है वही आपको प्रिंट आउट करवानी है। फ्रंट वाली जो स्ट्रेट है, जो ओरिजिनल फ़ोटो है वो आपको नहीं करवानी है, फ्लिप वाली करवानी है। तो कुछ इस तरीके से पहले तो आप इसके प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। अब नेक्स्ट आपको ज़रूरत है एक ग्लास फ्रेम की। तो कुछ इस तरीके का आप फ्रेम ले सकते हैं मार्केट से। आपको जो भी साइज़ में glass painting बनानी है तो आप उस साइज़ का फ्रेम ले लीजिए। लेकिन ये ध्यान रखिए, जो आपने प्रिंट आउट करवाया है वो इसके अंदर फ्रेम के अंदर फिट हो जाना चाहिए। जो ये पेपर का साइज़ है वो बड़ा नहीं होना चाहिए फ्रेम से, या फिर फ्रेम छोटा नहीं होना चाहिए इस पेपर से। तो कुछ इस तरीके से स्पेस कम से कम इतनी छोटी हुई होनी चाहिए, तब आप इसमें प्रिंट करेंगे। सबसे पहले मैं इसमें जो ग्लास लगा हुआ है वो ग्लास निकाल लेता हूँ। बहुत ही ईजी है, आप घर में आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप फ्रेम लेके आते हैं तो उसको आपको सिंपली इस तरीके से उसके हुक्स आपको ऊपर करने हैं, कुछ इस तरीके से। जब आप एक बार कर लेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस आपको सिंपली इस तरीके से हुक्स जो इसके क्लिप लगे हैं सारे ऊपर करने हैं और इस तरीके से आपको पीछे से ये एमडीएफ बोर्ड निकाल लेना है। और अब हम निकालेंगे इसका ग्लास। और बहुत ही केयरफुली आपको ये काम करना है। ग्लास बहुत पतला होता है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए कि ग्लास टूटे नहीं। और इस तरीके से ग्लास को निकाल लीजिए। और अब देखिए ग्लास थोड़ा सा गंदा भी हो रहा है, किसी पेपर से किसी कपड़े से उसको आप पहले क्लीन कर लीजिए। तो मैंने ये ग्लास पूरा अच्छे तरीके से क्लियर कर लिया है। अब आपको जो प्रिंट आउट आपने अपने करवाया है उसको आपको इसमें अटैच करना है। तो उसको पहले तो आप इसको इस तरीके से बैक कर लीजिए, अच्छे से देख लीजिए कि पूरा मिडल में आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसको अच्छे से पहले आप सेट कर लीजिए। उसके बाद आपको साइड में कॉर्नर में टेप लगाना है। ये मैं मास्किंग टेप का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो कोई सिंपल टेप का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मास्किंग का यूज़ करेंगे तो मास्किंग ज़्यादा बेस्ट रहता है, ये निकलता नहीं है इतनी जल्दी और ना ही ये पेपर को ख़राब करता है। तो मैंने देखिए इस तरीके से टेप लगा लिए हैं। अब आप इसको आराम से फ्लिप कर लीजिए।
तो अभी रेडी हो चुकी है। तो अब जितने भी इसमें आप देख रहे हैं वो चीज़ हम 3d outliner से ड्रॉ करेंगे। जितनी भी आउटलाइन है, जितनी भी बॉर्डर लाइन है, जितने भी डिज़ाइन है, उसे हम 3d outliner से हम ड्रॉ करेंगे और 30 मिनट्स के लिए इसको हम ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद ही हमें इसमें glass colours का यूज़ करना है। तो सबसे पहले आप इसमें ड्रॉ कर लीजिए 3d outliner से। अब जितने भी ये डिज़ाइन आ रहा है हमें 3d outliner से ड्रॉ करना है। और ऐसा नहीं है कि आप पहले यहाँ कर रहे हैं फिर यहाँ पे बना रहे हैं, यहाँ बना रहे हैं। अगर आपने यहाँ कर दिया फिर आप उसके बाद फिर ऊपर जाएंगे तो आपका जो यहाँ पे आपने जो बनाया है वो हाथ से ख़राब हो जाएगा, हाथ में लगेगा और गिलास भी ख़राब होगा। तो लाइन वाइज आपको हिसाब से ड्रॉ करना है, ऊपर से लेके नीचे तक आना है। ऐसा नहीं है आप इधर से उधर करें। अगर आप यहाँ बना रहे हैं तो पहले यहीं का वर्क पूरा कंप्लीट करते हुए इस तरीके से वर्क को नीचे लेके आना है ताकि आपकी पेंटिंग ख़राब ना हो, आपका ग्लास ख़राब ना हो। अब देखिए कुछ इस तरीके से आपको हाथ चलाना है। हाथ पे पहले आपको बहुत ही ध्यान रखना होगा कि आपका हाथ बिल्कुल अच्छे से चले। जैसे मेहंदी वर्क होता है, मेहंदी कोन वर्क होता है, तो जो अगर मेहंदी का यूज़ करता है तो वो आराम से 3D कोन का यूज़ कर लेगा। अगर आपको थोड़ी प्रैक्टिस नहीं है तो आप पहले इसकी रफ में प्रैक्टिस कर लीजिए और कुछ इस तरीके से आपको वर्क करना है और इक्वल लेवल आपको लेके आना है और लाइंस के ऊपर इस तरीके से यूज़ करना है। कभी लाइन पतली कभी मोटी हो जाती है तो उस चीज़ को कोई बात नहीं, चल जाता है, क्योंकि आपको बाद में फ्रेम फिलिप करना है तो उतना पता नहीं चलता है। लेकिन कोशिश करिए कि अगर इक्वल लेवल ही बन रहा है तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। बस आपकी जो आउटलाइन लाइन है वो थोड़ी सी थिक होनी चाहिए जब आप glass colours करें, ताकि वो कलर बाहर ना जाए। तो फ्रेंड्स ये प्रॉपरली सूख चुका है, ये ड्राई हो चुका है 30 मिनट्स के बाद। तो कुछ बातें पहले मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप 3D outliner का यूज़ करें तो कहीं कुछ मिस्टेक हो जाती है तो उसको आप इंस्टेंटली तभी आप उसको हटाने की, मिटाने की या इरेज करने की ना सोचें।
जब ये ड्राई हो जाए तो उसके बाद आप कुछ इस तरीके की स्टिक या टूथपिक ले सकते हैं, तो उससे आप उसको इरेज कर सकते हैं। अगर कहीं कुछ मिस्टेक होती है तो ड्राई होने के बाद ही उसको हटा लीजिए, ये बहुत ही ईजी तरीके से हट जाता है। तो आप हमेशा इस टाइप की स्टिक का यूज़ कीजिए। और ये जब glass painting में बबल्स आ जाते हैं तो उसमें भी स्टिक के काम आती हैं। तो अब मैं देखिए glass colours मैंने रख रखे हैं और यहाँ पे जितने भी हैं ये 3D Outliners हैं, कलरफुल हैं, कुछ white, green, blue, red, golden colour, silver colour, dark grey colour, कुछ इस तरीके के इसमें कलर्स हैं। तो इसमें glass painting में मैं कुछ अलग तरीके का यूज़ करने वाला हूँ, जिसमें कलर्स तो आपके ग्लास कलर्स तो यूज़ होंगे ही होंगे, साथ में 3D outliner का भी यूज़ होगा। जैसे हम यहाँ पे कुछ डिज़ाइन बना रहे हैं तो आपको 3D outliner का यूज़ करना है, जिससे जब हम कुछ पहले से इसमें डॉट मार देंगे, यहाँ पे डॉट डॉट आएंगे तो बैक साइड में ये अच्छे से दिखेंगे। बाद में आप ग्लास कलर्स भी उसके ऊपर से कर देंगे तो भी उसमें आपका अच्छा शेड बन के आएगा और फ्रंट से आपका कलर अच्छा दिखेगा। तो कुछ इस तरीके से मैं इस glass painting में ये टेक्निक यूज़ करने वाला हूँ। जैसे यहाँ पे जो डिज़ाइन आ रहे हैं, मैं यहाँ पे 3D outliner का यूज़ करूँगा। तो मैं एक ले लेता हूँ ग्रीन और एक ले लेता हूँ रेड। सिर्फ आपको डॉट यूज़ करना है, सिर्फ डॉट डॉट करके बनाना है। और जब ये ड्राई हो जाए तो उसके बाद ही आपको इसके ऊपर glass colours का यूज़ करना है। गीले पे ही glass colours का यूज़ मत करिए। जब ये ड्राई हो जाए 15-20 मिनट बाद, तब आपको इस पर glass colours का यूज़ करना है। यहाँ पे जो ऊपर वाला डिज़ाइन है वहाँ पे ब्लू कलर का यूज़ करूँगा। इसमें जितना भी 3D outliner का वर्क है वो मैं पहले उतना ही कर ले रहा हूँ, क्योंकि ताकि क्योंकि पहले ये अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही मैं ग्लास कलर्स का यूज़ करूँगा, ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। तो अब देखिए जो मैंने 3D outliner करा था, जो ग्लिटर आउटलाइनर है वो अब ड्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें glass colours का यूज़ करेंगे। तो जो हमने जो कलर करा है वो आप ये मत सोचिए कि वो हाइड हो जाएगा। जो बैक साइड में हम जब देखेंगे तो जो 3D outliner का यूज़ किया है वो वहाँ पे शो करेगा। आप इसको ऊपर से पूरा हाइड भी कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब आप फ्रंट व्यू देखेंगे वो आपका बहुत अच्छा आने वाला है। तो अब हम इसमें glass colours का यूज़ कर लेते हैं। और अपने बाद जब भी आप glass colours का यूज़ करें तो जैसे मैंने आपको बताया एक टूथपिक का यूज़ ज़रूर करिए। अगर कोई इसमें बबल्स आ जाते हैं तो उससे आप इन बबल्स को हटा सकते हैं, तो उसको अपने पास रख लीजिएगा।
अब हम glass painting का यूज़ करते हैं। कुछ इस तरीके से आपको ड्रॉप्स इस तरीके से यूज़ करनी है। आप एक के ऊपर एक कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं है आपको सिंगल कलर ही करना है। आप कुछ इस तरीके से शेड दे सकते हैं और इनको आप ब्लेंड भी कर सकते हैं। ब्लेंड करने का मतलब यह है कि जैसे आपको कुछ कलर मिक्स करना है तो आप टूथपिक के ज़रिए उसको कलर को इस तरीके से फैला के मिक्स कर सकते हैं। इस तरीके से वो ब्लेंड हो जाता है। लेना है ऑरेंज कलर। अब जैसे देखिए ये आया बबल्स, तो अब आपको बबल कुछ इस तरीके से हटा देना है। ये देखिए बहुत ही आसानी से बबल हट गया है। जितनी बारी बबल्स आए उसको बबल्स को आप हटा लीजिए, नहीं तो जब ये ड्राई हो जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगता है। तो कोशिश करिए कि बबल्स हट जाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। जब तक वो हटे नहीं तब तक आप इस तरीके से यूज़ करते रहिए। तो अब जितना भी ये मुकुट हमने जो बनाया है, हमने इसमें डिज़ाइन तो दे दिया 3d outliner से। अब हमें इसे फिल करना है तो उसमें हम गोल्डन येलो का यूज़ करेंगे, जिससे थोड़ा सा येलोइश लुक आए। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पे ग्लास कलर्स इतना ये कर दिया, यहाँ पे येलो, यहाँ पे रेड, यहाँ पे लाइट ऑरेंज और यहाँ पे डार्क ऑरेंज। जो डार्क ऑरेंज हुआ है उसके बाद मैंने फिर से ऑरेंज का यूज़ किया है। और यहाँ पे देखिए दो शेड यहाँ पे दे रखे हैं, ऑरेंज और येलो। कुछ इस तरीके से आप उसको ब्लेंड कर सकते हैं। और ये एरिया जो है ये मैं छोड़ दूंगा और जो बाकी जो फेस आ रहा है पूरा यहाँ पे सूंड आ रही है तो इसको भी मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा, थोड़ा सा लाइट शेड यहाँ पे दे दूंगा। बाकी का जो जितना भी है वो बैकग्राउंड लगाने पे फिल होगा। जितना ये फेस हो गया, कान हो गया और ये आपका हाथ आ गया, तो ये बैकग्राउंड से ही फिल होगा। इसमें हम ज़्यादा कलर्स का यूज़ नहीं करेंगे। तो खाली शेड शेड मुझे यहाँ पे दे देने हैं और बाकी का यहाँ पे मैं फिल कर दूंगा।
तो अब ये फाइनल मैंने glass painting इसमें कर ली है और यहाँ पे फेस, ईयर और हैंड मैंने बैकग्राउंड के लिए छोड़ रखा है। ये पूरा एरिया बैकग्राउंड से फिल होगा और बाकी के जो इतना आउटसाइड आप देख रहे हैं ये भी बैकग्राउंड से ही फिल होगा। तो बैकग्राउंड मैं आपको दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है कि आपको कुछ इस तरीके से इसको बनाना है glass painting को, क्योंकि glass painting ड्राई होने के लिए कम से कम 10 से 12 आवर्स इसमें लग जाते हैं इसको प्रॉपर ड्राई होने के लिए। तो जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाएगी उसके बाद मैं आपको सेकंड पार्ट में दिखाऊंगा कि आप उसको फ्रेम किस तरीके से कर सकते हैं और कौन सा बैकग्राउंड ज़्यादा सूट करेगा। तो ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है लोगों को कि बैकग्राउंड में वो सिलेक्ट नहीं कर पाते हैं कि कौन सा बैकग्राउंड अच्छा रहेगा या कैसा रहेगा। तो उस बारे में आपको सेकंड वीडियो में बताऊंगा कि आपको किस तरीके से बैकग्राउंड लगाना चाहिए और ये जब ड्राई हो जाएगी तो तभी मैं सेकंड वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। और अगर आपको गणेश जी की याली जो ये फोटोग्राफ है अगर आपको ये चाहिए तो मुझे Instagram पे आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको ये फ़ोटो सेंड कर दूँगा। तो आप मुझे वहाँ पे Instagram में फॉलो भी कर सकते हैं, मैं वहाँ पे भी पोस्ट डालता रहता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you for watching.